इस लेक्चर में घड़ियाल और ब्यास रिवर के बारे में डिस्कस करेंगे। रिसेंटली ये न्यूज में है, ये है घड़ियाल, मगरमच्छ की एक प्रजाति है भाई साहब ये। रिसेंटली इसलिए न्यूज में है। पंजाब का फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ प्रिजर्वेशन जो डिपार्टमेंट है, उसने वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड जो है, ये world wide fund for nature India, इसके साथ मिलके ब्यास कंजर्वेशन जो एरिया है, ब्यास नदी के पास जो बना हुआ है एरिया, उसमें भाई साहब 24 घड़ियाल को रिलीज किया। ऐसे मगरमच्छ 24 वहां पे छोड़े ब्यास रिवर में, ये समझ लो आप। ब्यास रिवर के पास ही एक ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व बना हुआ है, उसमें जो री इंट्रोडक्शन जो ये घड़ियाल का जो प्लान है, ये पंजाब गवर्नमेंट का ही एम्बिशियस प्रोग्राम है। तो पहले पढ़ते हैं घड़ियाल के बारे में और फिर पढ़ेंगे ब्यास रिवर के बारे में। घड़ियाल को कई बार देखो गैवियल्स के नाम से भी जानते हैं, गैवियल्स ये एशियन जो क्रोकोडिलियंस मिलते हैं ना, क्रोकोडिलियंस, उन्हीं का ये एक पार्ट है। ये लंबा होता है थोड़ा और इसकी थिन स्नाउट होती है, लॉन्ग एंड थिन स्नाउट, जो इसके मुंह के सामने लंबी सी चोंच सी बनी हुई है ना, ये इसको बोलते हैं स्नाउट। लॉन्ग और थिन स्नाउट होती है इसकी। कई सारे क्रोकोडाइल्स मिलते हैं हमारी कंट्री में। क्रोकोडिलियंस में ये ग्रुप ऑफ रेप्टाइल्स आते हैं, यानी कि जो रेंगने वाले जो होते हैं ना प्राणी, जैसे सांप रेंगता है, जैसे ऐसी ये क्रोकोडाइल क्या है, रेंगता है, पेट के बल चलता है। एस, इन ऐसे रेप्टाइल में क्रोकोडिलियंस में क्रोकोडाइल आते हैं, एलिगेटर आते हैं, कैमन आते हैं और भी कई सारे आते हैं। इंडिया में जो क्रोकोडिलियंस मिलते हैं वो तीन तरह के स्पीसीज पाए जाते हैं। पहला तो ये घड़ियाल, घड़ियाल ये भी क्रोकोडिलियन है, यानी कि मगरमच्छ की ही प्रजाति है। इसका जो साइंटिफिक नेम है ये याद करने की जरूरत नहीं है, अगर आपको याद करना तो कर सकते हो, ब्रैकेट में साइंटिफिक नाम है। घड़ियाल आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है उसमें क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। आईयूसीएन आप जानते हो ये 1948 में बनाई थी एक जूलियन हेक्सले नाम के आदमी ने संस्था। इसमें गवर्नमेंटल और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन दोनों पार्टिसिपेट करती हैं। International union for conservation of nature, इसकी नौ कैटेगरी हैं, स्पीसीज को बांटती है जितनी उनको थ्रेट है, खतरा उसके हिसाब से। तो ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में घड़ियाल। नेक्स्ट है मगर क्रोकोडाइल, ये आईयूसीएन की वनरेबल कैटेगरी में आता है। और साल्ट वाटर क्रोकोडाइल ये लीस्ट कंसर्न में आता है आईयूसीएन की लिस्ट में। ये देखो घड़ियाल फ्रेश वाटर में रहता है, जो ताज़ा पानी है यानी कि स्वच्छ पानी है, और साल्ट वाटर में रहता है ये साल्ट वाटर क्रोकोडाइल, समझ गए। ये याद रखना आपको, जितने भी ये तीनों प्रजाति हैं इंडिया में, ये साइट्स की जो लिस्ट है उसकी भी देख, साइट्स भी ऐसी संस्था है जो इंटरनेशनली फोना और फ्लोरा को कंजर्व करने का काम करती है, संरक्षण करती है। इसकी तीन लिस्ट है, अपेंडिक्स वन टू थ्री। ये तीनों जो प्रजातियां क्रोकोडाइल की हमारे इंडिया में जो पाई जाती है वो अपेंडिक्स वन में आती हैं, साइट्स की अपेंडिक्स वन में। और जो हमारे इंडिया का वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 का, इसके छह शेड्यूल है, उनमें से शेड्यूल वन में आता है, ये मेंशन है, ये जो घड़ियाल है। ये कुछ एक्सेप्शन है जो साल्ट वाटर क्रोकोडाइल की पॉपुलेशन है Australia, Indonesia, Papua New Guinea, इनमें ये साइट्स की अपेंडिक्स टू में आता है। देखो इंडिया में जो है ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल ये साइट की अपेंडिक्स वन में आता है, लेकिन इन तीन कंट्री में ही ये अपेंडिक्स टू में आता है, यानी कि यहाँ पे इनकी पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, पापुआ न्यू गिनी में, इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया में। इसका हैबिटेट क्या है, निवास स्थान कहाँ है, कहाँ कहाँ पे मिलता है? घड़ियाल देखो फ्रेश वाटर में मिलता है, नदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, उत्तरी भारत में मिलता है, और मेनली जो चंबल रिवर है ना मध्य प्रदेश में, उसमें मिलता है। यमुना रिवर की ट्राइब्यूटरी है, सहायक नदी है चंबल रिवर। ट्राइब्यूटरी बोलते हैं जब छोटी नदी एक बड़ी नदी में मिल जाती है, तो ये चंबल रिवर मिल जाती है यमुना नदी में, तो चंबल रिवर में ये मेनली रहता है घड़ियाल, फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल है। सेकेंडरी हैबिटेट कहाँ है और कहाँ कहाँ पे मिलता है? घाघरा रिवर में, गंडक रिवर है जो उसमें, गिरवा रिवर में उत्तर प्रदेश में, रामगंगा रिवर उत्तराखंड में, सोन रिवर बिहार में, वहां पे मिलता है ये। सिग्निफिकेंस क्या है इसके, इस घड़ियाल के? देखो जहां पे घड़ियाल की पॉपुलेशन ज़्यादा होती है ना, इसका मतलब ये है कि वहां उस रिवर में क्लीन वाटर है, साफ पानी है, क्योंकि ये साफ पानी में ही रहना पसंद करता है। नेक्स्ट कंजर्वेशन एफर्ट गवर्नमेंट ने क्या चलाई है इसको बचाने के लिए, इनका संरक्षण करने के लिए। एक लखनऊ में सेंटर बना रखा है इनका, breeding centre of Kukrail gharial rehabilitation centre, यानी कि इनकी पॉपुलेशन घट रही है तो इसकी वजह से यहाँ पे इनकी पॉपुलेशन और इंक्रीज की जा सके, ब्रीडिंग की जा सके इनकी। ये उत्तर प्रदेश में है। एक नेशनल चंबल सेंचुरी है, ये घड़ियाल इको पार्क है मध्य प्रदेश में, उसमें ये नेशनल चंबल सेंचुरी। इनको खतरा किस किस से है? एक तो भाई साहब रिवर मतलब पॉल्यूशन से, यानी कि रिवर में पॉल्यूशन प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज रिवर के आसपास रहती हैं, वो केमिकल वगैरह इनमें डाल देती हैं, इनकी वजह से रिवर पॉल्यूटेड हो जाती है, तो इससे खतरा है। डैम कंस्ट्रक्शन से, डैम बना देते हैं, रिवर का पानी कम हो जाता है, इसकी वजह से खतरा है। फिशिंग ऑपरेशन, मछली उत्पादन करते हैं, जाल वाल में फंस जाते हैं, उनकी वजह से इनको खतरा है। फ्लड की वजह से, बाढ़ की वजह से भी खतरा है भाई साहब। इलीगल जो सैंड माइनिंग की जाती है, जो रेता होता है वो निकाल लेते हैं रिवर में से इलीगल तरीके से, और इनका जो हैबिटेट है वो लॉस हो जाता है। पोचिंग भी एक खतरा है इनका, हंटिंग, पोचिंग का मतलब हंटिंग, शिकार करना, शिकार भी कर लिया जाता है इनका। अब ब्यास रिवर के बारे में पढ़ लेते हैं, ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? रोहतांग पास है, ये रोहतांग पास से निकलती है, रोहतांग पास है वहां से निकलती है। लगभग जो सी लेवल है उससे 4000 मीटर की ऊंचाई पर है ये, चार हज़ार बासठ मीटर की ऊंचाई पे रोहतांग पास। जो पीर पंजाल की पहाड़ियां हैं, पीर पंजाल की रेंज है जो, ये रोहतांग पास है आपका हिमाचल प्रदेश में, तो हिमाचल प्रदेश से निकलती है ये, ओरिजिनेट होती है। जहां से रावी रिवर निकलती है ना, रावी रिवर के पास ही इसका सोर्स है जहां से निकलती है, ओरिजिनेट होती है। और इंडस रिवर है जो, इंडस नदी, सिंधु नदी भी बोलते हैं इसको, इसकी ट्राइब्यूटरी है, सहायक नदियां है। देखो पहले जाके मिलती है सतलुज में। देखो ये है आपकी ब्यास रिवर, ये आपकी ब्यास रिवर यहाँ से निकली, यहाँ से, और ये सतलुज में जाके मिल जाएगी पहले हरी के नाम की जगह है पंजाब में, फिर ये सतलुज और ब्यास रिवर दोनों जाके पाकिस्तान में मिल जाती है यहाँ चेनाब से, और फिर चेनाब के साथ ये फिर आगे इंडस में मिल जाती है, यानी कि इंडस की ही ट्राइब्यूटरी माना जाता है इसको।
सतलुज रिवर हरी के पंजाब में नाम की जगह है, वहाँ पे मिलती है। ये कंपेरेटिवली स्मॉल रिवर है, सतलुज से तो बहुत छोटी है भाई साहब, 460 किलोमीटर लंबी है बस ये, और पूरी की पूरी इंडिया में ही फ्लो करती है ये, क्योंकि सतलुज में जाके मिल जाती है इंडिया में ही। इसके जो धौलाधर रेंज है, धौलाधर की पहाड़ियाँ हैं, वहाँ पे ये गॉर्ज बनाती है। गॉर्ज का मतलब है घाटी, वैली, घाटी बनाती है ये, जिनका नाम है काटी और लारगी। देखो जैसे मान लो ये रिवर फ्लो कर रही है, अगर ये ज़मीन को नीचे गड्ढा सा बना दे और इसमें फ्लो करे, बहुत लंबी सी घाटी बन जाती है, फिर ये इसी को बोलते हैं गॉर्ज। ये थोड़ी स्टीप होता है गॉर्ज, मतलब थोड़ा सा स्टीप का मतलब, देखो ये तो जेंटल स्लोप हो गया, और एक ये बिल्कुल ऊंचाई, खड़ी ऊंचाई, ये हो गया इंक्लाइन, मतलब इंक्लाइन, ये हो गया steep, S T double E P, तो ये हो गए गॉर्ज, घाटी बना लेती है ये काटी और लारगी नाम की। कुछ और भी प्रोनाउंसिएशन हो सकता, हो सकता है इनका, कटी या कती या लरगी, कुछ भी हो सकता है भाई साहब। ये धौलाधर रेंज के पास जो लोग रहते हैं उनको पता होगा। जो मेजर ट्राइब्यूटरीज हैं, मेजर सहायक नदियां हैं इसकी ब्यास रिवर की, वो कौन कौन सी हैं? बेन रिवर है जो ब्यास रिवर में आके मिल जाती है, बैन गंगा, लूनी, उहाल, इसके साथ साथ बैनर, चक्की, गाज, हारला, मामूनी, पार्वती, ये पतली कुहलाल, सैंज, सुकेती, तीर्थान। देखो ये इतनी सारी आपको याद रहनी रही रहने वाली, बस एक बार आप पढ़ लो वही काफ़ी है।